हाय दोस्तों, पूजा कंप्यूटर में आपका स्वागत है। मैं हरीश एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हूँ। आज के वीडियो में बात करेंगे पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप में जो भी कैंडिडेट आवेदन किए हैं उसका रिजेक्टेड लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी गई है। अगर आप फॉर्म ऑनलाइन किए हैं तो अपना एक बार स्टेटस चेक कर लें कि आपका जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट हुआ या रिजेक्ट हुआ। यहाँ पे रिजेक्टेड लिस्ट की यहाँ पे जारी सूचना कर दी दी गई है। यहाँ पे लिस्ट अपलोड कर दी गई है रिजेक्टेड की। जो भी अगर रिजेक्टेड है आपके डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक में तो उसका लिस्ट पूरा यहाँ पे डिटेल्स आपको मेंशन कर दी गई है किस कारण से आपका फॉर्म जो है रिजेक्टेड हुए हैं। एक्चुअली दोस्तों मैं इसके बारे में आपको बता दूं कि एक्चुअली जो फॉर्म रिजेक्टेड होते हैं ज़्यादातर अकाउंट नंबर की वजह से आपका रिजेक्ट होते हैं फॉर्म। एक्चुअली क्या होता है कि आपका आधार में नाम कुछ और होता है और जो पासबुक में होता है नेम अकाउंट्स में वो डिफर होता है। इसके वजह से फर्स्ट कारण के कारण आपका जो है आपका जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो रिजेक्ट होता है। आधार और बैंक में जो नेम है वो मैच नहीं करता, इसकी वजह से आपका जो है स्कॉलरशिप में जो फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दी जाती है। दूसरा कारण ये होता है दोस्तों कि आप ऑनलाइन फॉर्म फिल किए हैं और जो अकाउंट दे देते हैं आप फादर का या मदर का दे देते हैं, इसकी वजह से भी फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। या पेरेंट्स का या किसी भी रिलेटिव का अगर दूसरे का देते हैं, नेम का पासबुक देते हैं, तो उसके कारण भी आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है स्कॉलरशिप का। तो आप ऑनलाइन करने से पहले इन सब बातों का ध्यान रखें कि आपका जो आधार में नेम है उसी के अनुसार से आपका पासबुक में भी नेम होना चाहिए और उसी के नाम पे जिस कैंडिडेट का आप फॉर्म फिलअप करें उसी का पासबुक अकाउंट होनी चाहिए, तब आपका फॉर्म जो है अकाउंट रिजेक्शन लिस्ट में नहीं जाती है। उसको आपको देखने के लिए सिंपली यहाँ पे जो इसका मेन वेबसाइट है P M S online dot B I H dot N I C dot in, इस पे जाके आप यहाँ पे स्टूडेंट रिजेक्टेड अकाउंट लिस्ट पे क्लिक करके आप रिजेक्टेड लिस्ट देख सकते हैं। इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप लोग डिटेल्स से यहां पे चेक कर सकते हैं। इसमें आपको सिंपली होम डिस्ट्रिक्ट चूज करना है, ब्लॉक चूज करेंगे और सिंपली सर्च बटन पे क्लिक कर देंगे। आपके डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक में जितने भी रिजेक्ट हुए हैं लिस्ट यहाँ पे आपको पब्लिश कर दी जाएगी। देखिए यहाँ पे जैसे दिखा रहा है आशीष कुमार फादर नेम यहाँ पे आ गया, Aadhaar number, mobile number, IFSC code, bank का नाम आ गया और रिजेक्टेड लिस्ट का यहाँ पे रीजन आपको यहाँ पे दिया गया है। Rejected by bank as per bank account number is invalid. आपने अकाउंट नंबर जो मेंशन किया है वो गलत डाल दिया है। और इसका और भी कारण आपको बताते हैं क्या क्या कारण से जो है अकाउंट रिजेक्टेड लिस्ट में चला जाता है। Rejected by bank as per bank account number is invalid, इसमें है account number does not exist in bank, जो आपने अकाउंट नंबर मेंशन किया है वो एग्जिस्ट नहीं करता है बैंक में।
बैंक नंबर इनवैलिड, अगर आप अकाउंट नंबर जो है गलत डाल देते हैं तो इसके कारण भी आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। Rejected by bank, account number does not exist in bank, जो आपने नंबर अकाउंट नंबर दिया है वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। तो अकाउंट नंबर डालने से पहले एक बार दो बार मैच कर लें कि आपने जो अकाउंट नंबर मेंशन किया है वो प्रॉपरली सही है या नहीं, ये आप बातों का ध्यान रखें। और रिजेक्ट होता है बैंक अकाउंट नंबर इनवैलिड के कारण। और यहाँ पे दिखा रहा है which account number is mention, candidate name is not matching, इस कारण से भी यहाँ पे आपको जो है फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। जो आपका अकाउंट नंबर जो है, अकाउंट जो दिए हैं वो आपके एप्लीकेशन के अनुसार मैच नहीं कर रहा है, जिसके कारण से भी आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। तो इस स्थिति में आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर अगर गलत है तो यहाँ पे आप अपडेट कर सकते हैं, इसको सही सुधार कर ले, उसके बाद अपना फॉर्म को सबमिट कर दें। तो I hope दोस्तों इस तरह से आप अपना रिजेक्टेड अकाउंट लिस्ट आप चेक कर सकते हैं, जो जो कैंडिडेट का फॉर्म रिजेक्ट हुआ है और क्या इशू से रिजेक्ट हुआ है पूरा डिटेल्स यहाँ पे जानने के बाद उसको सही कर लें और फॉर्म को सबमिट कर दें। I hope दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करना ना भूलें। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें। और पोस्ट मैट्रिक से रिलेटेड हर टॉपिक से हमने वीडियो बना रखे हैं। अगर आप प्लेलिस्ट हमारा स्कॉलरशिप पे जाके इसके बारे में वीडियो आप देख सकते हैं, बहुत अच्छे अच्छे वीडियो यहाँ पे मिलेंगे आपको हर टॉपिक्स पे। अगर आप यूजर आईडी पासवर्ड भूल गए हैं तो उसके बारे में भी मिलेगा और बहुत सारे यहाँ पे वीडियो आप कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, ऑल डिटेल्स वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।